बिग बॉस और टीटी टू के विनर और यूट्यूबर एलविश यादव अक्सर किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। कभी किसी लड़ाई जगडे को लेकर तो कभी मनीशा रानी के साथ अन्बन को लेकर इन दिनों एलविश काफी लाइम लाइट में रहे हैं। इसे पहले भी वह लगजरी कार खरीद चुके हैं। एलविश ने अपने यूट्यूब व्लॉग में बताया कि उन्होंने मर्सिडीज जी वैगन खरीदी है। वीडियो में वह कार के बारे में बताते हुए नजर आ रही हैं। और इसके बाद वह इस बाद की जानकारी फोन करके अपनी मा को भी देते हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इस लगजरी कार की कीमत तीन करोड से ज्यादा की बताई जा रही है। इसी व्लॉग में उन्होंने यह भी बताया कि इस कार को वह 2022 में ही खरीदना चाहते थे लेकिन उस समय इसको बंद कर दिया गया था। वी वर प्लानिंग तो भाई इस कार बैक इन 2022 तो उस टाइम पर यह मॉडल हो गया अपने डिसकंटीनू जिसको पता होगा मस्टीज के बारे में पता होगा। बिग बॉस OTT सीजन 2 में मनीशा रानी और एलविश यादव के बीच अच्छी दोस्ती देखने को मिली थी। लेकिन अब उनकी यह दोस्ती खत्म हो गई है और आए दिन दोनों के बीच में जुबानी जंग देखने को मिलती रहती है।